Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग बात करेंगे रेडिएशन के बारे में। तो रेडिएशन क्या होता है? रेडिएशन एक मेथड है जिससे हीट का ट्रांसफ़र होता है। और हम लोग ये जानते हैं हीट का ट्रांसफ़र जो होता है वो हॉट बॉडी से किधर होता है ना, कोल्ड बॉडी की ओर होता है। हॉट बॉडी से किधर होता है? कोल्ड बॉडी की ओर होता है। ओके, ये हम लोग जान रहे हैं। और यहाँ पे हम लोग ये भी देख लिए हैं कि रेडिएशन के अलावे जो हीट का ट्रांसफ़र हो रहा होता है उसके और भी दो मेथड्स होते हैं। और वो दो मेथड्स क्या होते हैं? तो पहला तो हमारा conduction होता है जिसके बारे में हमने स्टडी कर लिया था, और दूसरा जो हमारा था Convection. Convection इसके बारे में भी हमने पिछले वीडियो में देख लिया था। ओके, तो आज हमारे पास ये तीसरा मेथड है, ये हमारा है रेडिएशन, है ना। रेडिएशन भी हीट ट्रांसफ़र होने का एक मेथड है, ये भी हम लोग जान रहे हैं। अब आइए रेडिएशन से किस तरह से हीट का ट्रांसफ़र होता है ये हम लोग यहाँ पे जानेंगे। तो देखिए फर्स्ट पैराग्राफ क्या कहता है, we feel hot when we stand out in the sun. जब भी हम लोग बाहर खड़े होते हैं सनलाइट में, धूप में, तो हम लोग ना, हम लोगों को गर्मी फील होती है, बहुत ज़्यादा हम लोग को गर्मी फील होता है। ओके, ये आप देखे होंगे। और दूसरा है when we are near a fire place, जब भी फायर प्लेस के नज़दीक हम लोग रहते हैं तो फिर हम लोगों को ना क्या होता है ना, हॉट फीलिंग होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। अब ऐसा कैसे होता है? How does the heat of the sun और the fire place reach us. ये जो हीट है सन का या तो फिर फायर प्लेस का, वो हम लोगों के पास कैसे पहुंचता है, ये हम लोगों के लिए एक क्वेश्चन मार्क हो जाता है। ओके, तो आइए हम यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ भी देखते हैं। कहता है the heat of the sun does not reach us either by conduction और बाय Convection. ये देखिए दोनों मेथड का बारे में यहाँ पे, दोनों मेथड का यहाँ पे जिक्र किया गया है, conduction और Convection. ओके, जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। ये जो सन है ना, सन से जो हमारा हीट आता है हमारे पास, वो conduction के द्वारा नहीं आता है और ना ही Convection के द्वारा आता है। वो आता है कैसे? तो वो आता है हमारा रेडिएशन के द्वारा। अब यहाँ पे प्रश्न है कि conduction और Convection के द्वारा आ, ये जो सन का हीट है वो हमारे पास क्यों नहीं आता है? तो इसका रीज़न ये है, this is because there is mostly empty space, यानी वैक्यूम है, बहुत सारा खाली जगह है, between the sun and the earth. जो सन है और अर्थ है इसके बीच में, ये मान लीजिए कि सन हुआ, ये मान लीजिए कि अर्थ हुआ, ठीक है। तो इसके बीच में ना यहाँ पे बहुत सारा जो स्पेस है वो क्या है आपका, वैकेंट है। वैकेंट कहने का एम्प्टी स्पेस, यानी कि वैक्यूम है, वहाँ पे कुछ भी नहीं है, एयर भी नहीं है। ओके, तो वैकेंट होने के वजह से आ, वहाँ से हमारा हीट जो है ना वो conduction और Convection के दौरान मेथड से नहीं आ सकता है। अब conduction और Convection के द्वारा क्यों नहीं हीट आ सकता है, तो ये हमने देख लिया। क्योंकि ये जो conduction प्रोसेस है और ये Convection प्रोसेस है, इसको मीडियम चाहिए होता है। क्या चाहिए होता है? मीडियम। मीडियम चाहे वो आपका एयर हो, ओके, वो मीडियम आपका एयर हो, या फिर वो मीडियम आपका लिक्विड हो, ठीक है, या तो फिर वो मीडियम आपका सॉलिड हो, ठीक है। ये हम लोग जान रहे हैं, जब तक मीडियम नहीं मिलेगा तब तक conduction और Convection से हीट का ट्रांसफ़र नहीं हो सकता। और हमने ये भी देख लिया था, ये जो conduction था वो हमारा किसमें हो रहा था ना, सॉलिड मीडियम में, है ना। एक सॉलिड से दूसरे सॉलिड में जब हीट का ट्रांसफ़र हो रहा होता है, जब वो कांटेक्ट में रहते हैं, किस तरह से रहते हैं, एक दूसरे के कांटेक्ट में रहते हैं, है ना, तब उसमें हीट का ट्रांसफ़र होता है, तो वो conduction प्रोसेस हो रहा होता है। लेकिन जब यहाँ पे हम Convection की बात करते हैं तो Convection में लिक्विड स्टेट में जो अपना हीट का ट्रांसफ़र होता है, या तो फिर गैस स्टेट में जो हीट का ट्रांसफ़र होता है, वो मेथड हमारा Convection होता है। ये हमने देख लिया था। अब यहाँ पे हमारा जो रेडिएशन है वो ये दोनों से अलग है। चलिए आइए हम देखेंगे अगले पैराग्राफ में कैसे वो एक दूसरे से अलग है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग और देख लें। Conduction and convection both require a material medium for the transfer of heat. Heat के ट्रांसफ़र होने के लिए conduction और Convection को क्या चाहिए? मटेरियल मीडियम चाहिए। मटेरियल मीडियम जैसे हमने बात कर लिया, कोई भी हो सकता है, एयर हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, गैस हो सकता है, ओके। और एयर और लिक्विड किसमें होता है? तो Convection में, और conduction हमारा सॉलिड में होता है, ये भी हमने देख लिया। अब आगे हम यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ में देखेंगे, it follows then that there must be a third method of heat transfer. We call this method of heat transfer as radiation. ये जो तीसरा जो मेथड है हीट ट्रांसफ़र होने का, उसको हम कहते हैं रेडिएशन। और इसके इस ये एक ऐसा मेथड है जिससे वैक्यूम में भी हीट का ट्रांसफ़र हो सकता है। It may be defined as a method of heat transfer in which no material medium is required. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, no material medium is required, यानी कि रेडिएशन एक ऐसा मेथड है जिसमें हीट ट्रांसफ़र होने के लिए आपको किसी भी तरह का मटेरियल मीडियम की आवश्यकता नहीं है, ना ही एयर, ना ही सॉलिड और ना ही आपका लिक्विड, किसी तरह का भी यहाँ पे मीडियम की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। ओके, चलिए आप देखते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में हम लोगों से क्या कहा गया। The heat energy received by an object through radiation. Radiation के द्वारा जब हीट एनर्जी रिसीव किया जाता है किसी भी बॉडी के द्वारा, तो इस तरह की एनर्जी को क्या कहते हैं? इज़ कॉल्ड रेडिएंट एनर्जी। तो इस तरह के एनर्जी को क्या कहा जाएगा? रेडिएंट एनर्जी कहा जाएगा। We say that all hot objects give out और रेडिएट हीट एनर्जी। जितने भी हॉट ऑब्जेक्ट्स हैं वो क्या करते हैं ना, गिव आउट करते हैं। गिव, गिव आउट करने का मतलब दे देते हैं, छोड़ते हैं, रिलीज करते हैं। ओके, क्या रिलीज करते हैं? हीट एनर्जी को, यानी कि रेडिएट करते हैं, रिलीज करते हैं। तो आगे देखिए कहता है when radiant energy falls on any matter a part of it is reflected back and a part of it is absorb by the matter. ये जो रेडिएंट हीट एनर्जी है ना, ये रेडिएंट हीट एनर्जी जब फॉल करता है किसी भी मैटर पे, तो वो मैटर उस एनर्जी को थोड़ा बहुत रिफ्लेक्ट कर देता है और थोड़ा बहुत उसके पार्ट को क्या करता है ना, एब्जॉर्ब कर लेता है। आगे देखिए क्या कहता है, it is the absorb part of radiant energy that heats up the object. ये जो रेडिएंट हीट एनर्जी का पार्ट है जो एब्जॉर्ब कर लिया गया ऑब्जेक्ट के द्वारा, मैटर के द्वारा, उसी के वजह से वो मैटर ना हीट अप हो जाता है। Okay, we find through practical experience that black objects are very good absorber, absorbers of radiant energy. ये जो ब्लैक ऑब्जेक्ट होते हैं ना, ये जो ब्लैक ऑब्जेक्ट होते हैं ये वेरी गुड एब्जॉर्बर्स होते हैं। किसके? रेडिएंट एनर्जी के। रेडिएंट एनर्जी को वो बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, ये एक्सपेरिमेंटली प्रैक्टिकली पाया गया है। हाईली पॉलिश्ड और white objects on the other hand absorb very little amount of the radiant energy falling on them. ये देखिए वाइट ऑब्जेक्ट जो होते हैं और जो हाईली पॉलिश्ड होते हैं उस तरह के ऑब्जेक्ट ना little amount of radiant energy को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। बहुत कम मात्रा में एनर्जी को वो एब्जॉर्ब करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, ऑब्जेक्टिव यहाँ से बनेगा आपका। The following activity will help us to verify this fact. अब ये जो फैक्ट है इसको हम कैसे वेरीफाई कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम लोगों को एक एक्टिविटी दिया हुआ है। ये देखिए हमारे पास एक यहाँ पे एक्टिविटी है, इसकी हम बात कर लें। देखिए एक्टिविटी में क्या दिखाया गया है ना, एक तरफ ब्लैक कलर आपको दिख रहा होगा, ब्लैक पार्ट है, एक तरफ वाइट पार्ट है। ओके, ये जो ब्लैक और वाइट पार्ट आप देख रहे हैं ये क्या है, ये हमारा पेपर है। ये देखिए पेपर है ना, पेपर को यहाँ पे रैप किया गया है। किस पे रैप किया गया है, तो ये आप देख रहे हैं ना हैंड से पकड़ा हुआ, ये आपका कुछ नहीं, बस ये थर्मामीटर है। ये जो आप देख रहे हैं क्या है ना आपका थर्मामीटर है ना, इसको पकड़ के रखा गया है और उसके टॉप पे वाइट, वाइट पेपर और ब्लैक पेपर से क्या किया गया, रैप किया गया है। अब इस थर्मामीटर के टेम्परेचर, ये जो बॉडी है पेपर, इसके टेम्परेचर को ये रीड करेगा कौन, थर्मामीटर। ठीक है, तो अभी देखिए क्या हम लोग को यहाँ पे नोटिस मिलता है। चलिए हम लोग यहाँ पे रीड आउट कर लेते हैं और समझ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। कहता है टेक टू आइडेंटिकल थर्मामीटर्स, दो थर्मामीटर्स हमको लेने हैं एकदम एक जैसे हों, and keep them side by side, एक दूसरे के अगल बगल रखना है। Wrap a piece of black paper on the bulb of one of the thermometers and a piece of white paper on the bulb of the other thermometers. यहाँ पे बल्ब कहने का मतलब क्या हो रहा है आपको पता है ना। बल्ब कहने का मतलब हो रहा है जो थर्मामीटर का टॉप पॉइंट होता है ना, उसको बल्ब कहा जा रहा है, जहाँ पे पारा होता है। ठीक है, इसके बारे में हमने बात किया हुआ था पिछले वीडियोज में, आपको पता होगा। तो थर्मामीटर का जो पॉइंट है यानी कि सबसे, अ, एंड पॉइंट, उसको हम बल्ब कहते हैं। वहाँ पे हमारा मरकरी भरा हुआ होता है और उसी को रैप करना है आपको ब्लैक पेपर से और वाइट पेपर से। यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं, अच्छे से हम लोगों को दिखाया गया है। कहता है now keep both of them at equal distance from a fireplace और अ लाइटेड अप कैंडल। फायरप्लेस के नज़दीक ले जाएँगे या तो फिर जलता हुआ मोमबत्ती के नज़दीक ले जाएँगे और दोनों को एकदम हम इक्वल डिस्टेंस पे रखेंगे। ऐसा नहीं कि एक को ज़्यादा डिस्टेंस पे रखें, एक को कम डिस्टेंस पे रखें, ऐसा नहीं, दोनों को सेम डिस्टेंस पे हम रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारा ऑब्जर्वेशन क्या होगा। We observe that the temperature of the thermometers having black paper on its bulb rises a little faster than that of the other thermometer. This shows that black objects absorb heat better than white objects. यहाँ पे हम क्या पाएँगे, हम यहाँ पे ये पाएँगे कि जो हमारा ब्लैक पेपर जिस थर्मामीटर पे रैप किया गया है बल्ब पे, उसका टेम्परेचर ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगा और जिस पे वाइट पेपर रैप किया गया उसका टेम्परेचर धीरे-धीरे बढ़ेगा। ओके, तो इससे क्या हमारा पता चल जाता है कि जो ब्लैक ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो ज़्यादा अच्छे से हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, है ना, with compare to white objects. तो ये एक्टिविटी इंटरेस्टिंग था और ये भी हमने देख लिया कि रेडिएंट एनर्जी को कौन से ऑब्जेक्ट कितने ज़्यादा में एब्जॉर्ब करेंगे। अब आइए यहाँ पे हमारे पास कुछ पॉइंट्स हैं, इसको हम देखेंगे। कहता है the difference between the, uh, the difference between the absorption and emission properties of black and polished surfaces has many practical uses. We list below some of these. यहाँ पे ये कहा गया है कि जो हमारे ब्लैक ऑब्जेक्ट्स होते हैं और जो पॉलिश्ड सरफेस वाले ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो किस तरह से एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, किस तरह से एनर्जी को इमिट करते हैं, है ना, उसके बेसिस पे, उसके प्रॉपर्टी के बेसिस पे यहाँ पे बहुत सारे हमारे डेली लाइफ में यूजेज हैं। तो ये सारे यूजेज को यहाँ पे हम देखेंगे वन बाय वन। तो फर्स्ट यहाँ पे यूज की बात किया जाए तो कहता है The bottom of cooking utensils is often kept black. जो भी हमारा कुकिंग यूटेंसिल्स होता है उसका बॉटम जो होता है ना वो कैसा होता है, ब्लैक होता है। ब्लैक क्यों होता है? ताकि वो ज़्यादा मात्रा में एनर्जी को एब्जॉर्ब करे। This enables the utensils to better absorb the heat of the flame. जो हमारा आग होता है उसका जो हीट एनर्जी है उसको वो ज़्यादा मात्रा में अच्छे से एब्जॉर्ब करे, इसलिए कुकिंग यूटेंसिल्स के जो बॉटम होते हैं वो कैसे होते हैं, ब्लैक किए हुए होते हैं। ये हमने समझ लिया। नेक्स्ट जो हमारा प्रैक्टिकल यूज होगा, वी प्रीफर वाइट और light coloured clothes in summer, they absorb less heat from the surroundings. ये देखिए समर सीजन में ना हम लोग किस तरह के कपड़े को पहनना पसंद करते हैं, लाइट कलर्ड या तो फिर वाइट कलर्ड, ठीक है, जो इसका कलर हल्का हो, है ना, या तो फिर वाइट कलर हो, वो क्या होता है ना हम लोग समर सीजन में प्रीफर करते हैं ताकि वो कम मात्रा में हीट एनर्जी को ऑब्जर्व करे सराउंडिंग से और हम लोगों को गर्मी फील कम हो। ओके, अब देखिए यहाँ पे आप इसी का जस्ट अपोजिट कर सकते हैं। आ, विंटर सीजन में आप जो है ना सो, आ, डार्क कलर या तो फिर ब्लैक कलर का क्लॉथेस को प्रीफर कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा मात्रा में हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे थर्ड पॉइंट को देखते हैं। यहाँ पे कहा गया टी और coffee pots are often made shining bright, है ना, वो क्या होता है ना shining bright, they therefore radiate out less heat, the tea और coffee kept in them therefore stays hot for longer time. अब देखिए जिस पॉट में हम लोग है ना टी, चाय और कॉफ़ी को पीते हैं उसका जो सरफेस होता है कैसा होता है, शाइनिंग सरफेस होता है, ओके, ब्राइट होता है। ऐसा होने से क्या होता है ना वो बहुत कम मात्रा में हीट एनर्जी को रिलीज करेगा, है ना, less amount of heat energy को रिलीज करेगा और इससे जो हमारा चाय है या कॉफ़ी है वो लंबे समय तक, ज़्यादा देर तक गर्म रहेगा उस तरह के, आ, पोट्स में, ठीक है। तो ये भी एक अपना इंटरेस्टिंग हो गया। नेक्स्ट देखिए हमारे पास फोर्थ पॉइंट में कहता है, आ, fire brigade men often use shining brass caps. ये देखिए जो फायर ब्रिगेड मेन होते हैं ना वो किस तरह के कैप्स यूज करते हैं, तो शाइनिंग ब्रास कैप, है ना, बहुत ज़्यादा चमकीला यानी स्मूथ होता है। These caps absorb very little heat and therefore help the firemen while they are putting off the fire. इसलिए फायरमैन को आराम हो जाता है, वो बड़े ही आसानी से, आ, आग को है ना स्टॉप कर सकता है, उस तरह के कार्य को वो आराम से अंजाम दे सकता है। क्यों? क्योंकि उसका जो कैप होता है वो शाइनिंग ब्रास का होता है और वो बहुत कम मात्रा में हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा। फिफ्थ पॉइंट कहता है houses gently have light coloured on their outer walls. जो घर हम लोग बनाते हैं उसमें से जो आउटर वॉल्स होता है उसका कलर कैसा होता है, लाइट कलर होता है। ऐसा क्यों होता है? आ, ऐसा इसलिए होता है these absorbs and radiate less heat. ये बहुत कम मात्रा में हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे और बहुत कम मात्रा में हीट एनर्जी को रिलीज भी करेंगे। This helps to keep the houses cool in summer and warm in winter, है ना। विंटर के समय में इस तरह इसके वजह से हमारा जो घर होगा वो गर्म रहेगा, और यहीं पे समर के सीज़न में जब बात करेंगे तो समर के सीज़न में हमारा जो घर होगा वो कूल रहेगा। ओके, ये तो इंटरेस्टिंग हो गया। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे टू पॉइंट्स और हैं, उसके बाद हमारा ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा। Many buildings in the cities have coated shining glass as their outer walls. Outer walls पे ना शाइनिंग ग्लास आपको देखने को मिल जाएंगे। These absorb and radiate very little heat. This helps to improve the efficiency of the air conditioning system in the buildings. तो यहाँ भी आपका सेम फंडा हो गया कि ये जो शाइनिंग ग्लास है यहाँ पे कम एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा, इससे फिर से जो होगा इम्प्रूव होगा, जो आपका एयर कंडीशनिंग सिस्टम है वो इम्प्रूव होगा घर में। आने आप कुल मिला के ये समझिए कि हमारा जो घर होगा वो ज़्यादा गर्म नहीं होगा गर्मी के दिनों में, और ठंडे के दिनों में ज़्यादा ठंडा नहीं होगा। नेक्स्ट सेवेंथ एप्लीकेशन देखिए, आ, आ, ये जो हमारा थर्मो फ्लास्क है, the thermo, uh, the thermos flask is use to carry in it hot और कोल्ड ड्रिंक्स। ये जो हॉट और कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं उसको हम लोग थर्मस फ्लास्क में लेके जाते हैं। अब ऐसा क्यों? uh, इसका कारण है उसका structure. It makes use of the property of shining और polished surfaces of absorbing as well as radiating a very little heat, है ना, बहुत कम मात्रा में हीट एनर्जी को रेडिएट करेगा, यानी रिलीज करेगा और एब्जॉर्ब करेगा। ऐसा होने से it also makes use of the bad conductivity of air और vacuum through its double walled surface, double walled structure. Double walled structure आप समझ रहे हैं ना। डबल वॉल्ड स्ट्रक्चर मीन्स हो गया इसका जो ये कंटेनर है, मान लीजिए कि ये कंटेनर है, ठीक है, तो ये कंटेनर है तो ये पहले तो अंदर से तो है, इसके बाहर में एक वॉल होगा, ये देखिए इस तरह से, ठीक है, ये डबल वॉल कंटेनर हो गया, ठीक है। और इसके बीच में जो स्पेस हो गया ना, इस स्पेस में एयर भरे पड़े होते हैं यहाँ पर, है ना, एयर भरे पड़े होते हैं। तो एयर क्या होता है ना, बैड कंडक्टर होता है किसका, बैड कंडक्टर होता है किसका, आ, हीट एनर्जी का, ठीक है। इसलिए ये जो अंदर के हीट है उसको ये बाहर नहीं आने देता है, और जो बाहर की हीट एनर्जी है उसको अंदर जाने नहीं देता है। तो यहाँ पर अगर इसके अंदर कोई ऑब्जेक्ट, कोई भी आ, किसी भी आइटम को अगर जो हॉट है उसको रखते हैं तो वो हॉट ही रह जाता है। अगर इसके अंदर हम किसी कोल्ड आइटम को रखते हैं तो वो हमारा क्या होता है ना, कोल्ड ही रह जाता है, ठीक है। तो ये डबल वॉल कंटेनर होता है जो कि थर्मस फ्लास्क में यूज हुआ करता है। तो यहाँ पे बैड कंडक्टिविटी ऑफ एयर का यूज होता है, ओके। तो बैड कंडक्टिविटी यानी कि एयर जो होता है ना वो बैड कंडक्टर होता है किसका, आ, ये जो एयर होता है ना वो बैड कंडक्टर होता है किसका, तो हीट एनर्जी का, इसलिए इसका यहाँ पे यूज किया जा रहा है थर्मोस फ्लास्क में। तो हमने यहाँ पे ये बिल्कुल समझ लिया है इसके एप्लीकेशंस को, रेडिएशंस क्या होता है इसको भी हमने देख लिया है। चलिए अब यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है और इसका क्वेश्चन आंसर जो है ना उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। So thanks for watching, have a glorious day ahead.